इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Rrc group d के लिए सामान्य विज्ञान और इस सीरीज का होने वाला है ये पार्ट नंबर थ्री। पहले दो पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहला प्रश्न है, भूकंप की तरंगे किस पर रिकॉर्ड की जाती हैं? तो ये की जाती हैं सिस्मोग्राफ पर। यानी भूकंप की तरंगे, जो भूकंप आता है उसकी जो तरंगे होती हैं किस पर रिकॉर्ड की जाती हैं? सिस्मोग्राफ। नंबर दो है, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? तो ये की थी हेनरी बेकुरल ने। रेडियोधर्मिता या रेडियो एक्टिवता, हेनरी बेकुरल। नंबर तीन है, आर्गन किस प्रकार की गैस होती है? एक अक्रिय गैस, इसका प्रतीक चिन्ह होता है ए आर और इसकी जो परमाणु संख्या होती है ये होता है अट्ठारह। नेक्स्ट है, टाइफाइड रोग शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? यानी टाइफाइड रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये होता है आंत। नेक्स्ट है नंबर फाइव, द्रवित पेट्रोलियम गैस यानी एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस का मुख्य घटक क्या होते हैं? ये होते हैं प्रोपेन और ब्यूटेन। नेक्स्ट है नंबर सिक्स, सर्वदाता रक्त समूह कौन सा होता है? तो ये होता है ओ, यानी जिसका ब्लड ग्रुप ओ होता है ये अपना ब्लड किसी को भी डोनेट कर सकता है। ये क्या होता है? सर्वदाता होता है, यूनिवर्सल डोनर। नंबर सात है, सिफगमो मैनोमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? तो ये मापा जाता है रक्तदाब, रक्तदाब या रक्तचाप। किसके द्वारा? सिफगमो मैनोमीटर के द्वारा इसको मापा जाता है। नेक्स्ट है नंबर आठ, कॉफी में सबसे महत्वपूर्ण उत्तेजक पदार्थ क्या होता है? तो ये होता है कैफीन। ध्यान रखना आपको, कैफीन। नाइन है, चाय में सबसे महत्वपूर्ण उत्तेजक पदार्थ क्या होता है? तो ये होता है थीन, यानी चाय में थीन और कॉफी में होता है कैफीन। नंबर दस है, हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो ये मापा जाता है आपेक्षिक आर्द्रता। हाइग्रोमीटर से आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है। नंबर ग्यारह है, चांदी का प्रतीक चिन्ह क्या होता है? तो चांदी का होता है एजी। चांदी का क्या होता है? एजी। चांदी आ जाए या सिल्वर आ जाए। नंबर ट्वेल्व है, विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रा क्या होता है? तो ये होता है ओम, और इसको इस प्रतीक चिन्ह से दर्शाया जाता है। यानी विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम। नंबर तेरह है, सबसे कम तरंग लंबाई वाली किरणें कौन सी होती हैं? तो ये होती हैं गामा किरणें। यानी गामा किरणों की जो तरंग लंबाई होती है क्या होती है? सबसे कम होती है। नेक्स्ट है फोर्टीन, किसके इलाज में केमोथेरेपी का उपयोग किया जाता है? तो ये क्या जाता है? कैंसर के इलाज में। केमोथेरेपी का उपयोग किसमें किया जाता है? कैंसर के इलाज में। नेक्स्ट है नंबर फिफ्टीन, किसकी कमी के कारण व्यक्तियों में घेंघा रोग होता है? तो ये होता है आयोडीन की कमी के कारण, यानी आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग। नेक्स्ट है नंबर सिक्सटीन, गोबर गैस प्लांट में कौन सी गैस उत्पन्न की जाती है? तो कौन सी होती है? मीथेन। ध्यान रखना है, गोबर गैस प्लांट में कौन सी गैस होती है? Methane gas.
सेवनटीन है, गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया था? ये दिया था न्यूटन ने, यानी गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया था? न्यूटन ने। एटीन है, ग्रेनाइट किसमें पाया जाता है, यानी किस प्रकार की चट्टानों में, किस प्रकार के शैलों में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आग्नेय चट्टानों में या आग्नेय शैलों में। नेक्स्ट है नाइनटीन, प्रकाश का रंग नीला किस कारण दिखाई देता है? तो ये देता है प्रकीर्णन के कारण। और यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? तो उसे दिखाई देता है काला, क्योंकि वहां पर प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है। नंबर ट्वेंटी है, चंद्र ग्रहण कब होता है? तो ये कब होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, यानी जब पृथ्वी जो आ जाती है सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, यानी यहाँ पर चंद्रमा, ये सूर्य और इनके बीच में क्या हो जाती है? पृथ्वी हो जाती है। तो सूर्य का जो प्रकाश होता है वो चंद्रमा तक नहीं पहुंच जाता, क्या पहुंचता है? सिर्फ पृथ्वी की छाया पहुंच पाती है चंद्रमा तक, जिस कारण क्या होता है, कहते हैं कि चंद्र यानी चांद को ग्रहण लग गया, तो इसी को चंद्र ग्रहण कहते हैं। तो चंद्र ग्रहण कब होता है? जब पृथ्वी जो होती है, पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आ जाती है। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, यानी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वही क्या होता है? शुष्क बर्फ होता है, जिसे ड्राई आइस बोलते हैं। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू, लैंप की बत्ती में तेल किस कारण ऊपर चढ़ता है? तो ये चढ़ता है केशिकात्व के कारण। लैंप की बत्ती या जो घर में डिबिया वगैरह होती हैं तो केशिकात्व के कारण। नेक्स्ट है, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट, हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। ट्वेंटी फोर है, वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? तो ये मापा जाता है बैरोमीटर से, यानी वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव, लेड भंडारित बैटरी यानी सीसा संचायक बैटरी भी इनको कहते हैं, इनमें किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो ये क्या आता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का, यानी H two S O four का। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, रेशम के कीड़ों का पालन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है सेरिकल्चर, यानी रेशम के कीड़ों का पालन सेरिकल्चर कहलाता है। ट्वेंटी सेवन है, जल का आयतन सबसे कम किस ताप पर होता है? तो ये होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। जल का सबसे कम आयतन चार डिग्री सेल्सियस पर। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट, यकृत द्वारा स्रावित पित्त रस कहाँ पर संचित होता है? तो पित्ताशय में। ध्यान रखना है आपको, पित्त पित्ताशय में संचित होता है, लेकिन ये जो स्रावित होता है ये कहाँ से होता है? यकृत से होता है। ट्वेंटी नाइन है, सबसे हल्की धातु कौन सी होती है? तो ये होती है लिथियम, सबसे हल्की धातु। थर्टी है, नींबू तथा संतरे में कौन सा अम्ल होता है? ये होता है साइट्रिक अम्ल, नींबू और संतरे में साइट्रिक अम्ल।
थर्टी वन है, किस घर्षण का मान सबसे कम होता है? तो होता है लोटनी घर्षण का मान, यानी जैसे एक गोली होती है आप उसको लुढ़काते हैं तो उसको लोटनी घर्षण कहते हैं, तो इसका मान जो है सबसे कम होता है, यानी सबसे कम घर्षण इस कंडीशन में लगता है। थर्टी टू है, वोयल का नियम किस स्थिति में लागू होता है? तो होता है नियत ताप पर। नेक्स्ट है थर्टी थ्री, वर्षा की बूंद किस कारण गोलाकार होती है? यानी वर्षा की जो बूंद होती है इसके गोला हो, गोलाकार होने का कारण क्या होता है? तो होता है पृष्ठ तनाव या सतही तनाव आप इसको कह सकते हैं। थर्टी फोर है, पायरोमीटर का उपयोग किस राशि के मा, मापन में होता है? तो ये उच्च तापमान जैसे सूर्य वगैरह का ताप है, ये पायरोमीटर के द्वारा ही मापा जाता है। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो होती है स्थितिज ऊर्जा, यानी चाबी भरी घड़ी में कौन सी होती है? स्थितिज ऊर्जा। थर्टी सिक्स है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो ये की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। किसकी? पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, सोडियम को किसमें संचित करा जाता है, या आप कह सकते हैं सोडियम को किसमें डुबो कर रखा जाता है? तो केरोसिन के तेल में, यानी मिट्टी का तेल जिसे कहते हैं। नेक्स्ट है थर्टी एट, क्रायोजेनिक इंजन किसमें प्रयुक्त होता है? तो ये होता है रॉकेट में, यानी रॉकेट में क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग किया जाता है। थर्टी नाइन है, खून की कमी को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं एनीमिया। क्या कहते हैं? एनीमिया, खून की कमी या रक्त अल्पता। फोर्टी है, साबुन का बुलबुला किसके कारण रंगीन होता है? ये होता है व्यतिकरण के कारण, यानी जो साबुन का बुलबुला है ये व्यतिकरण के कारण ही रंगीन होता है, कलरफुल होता है। फोर्टी वन है, सूर्य में विद्यमान असीमित ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो ये होता है नाभिकीय संलयन, यानी जो नाभिकीय संलयन की इसमें क्रियाएं होती हैं उसी को क्या कहते हैं? जो ऊर्जा होती है सूर्य में इसी कारण होती है। नेक्स्ट है फोर्टी टू, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है, यानी किसके कारण निश्चित किया जाता है? तो ये किया जाता है तरंग दैर्ध्य के द्वारा। नेक्स्ट है फोर्टी थ्री, वायु में कौन सी गैस की मात्रा सर्वाधिक होती है, यानी सबसे ज़्यादा होती है? तो ये नाइट्रोजन होती है, कितनी होती है? Seventy eight percent. Forty four, forty four है, सबसे अधिक तन्य होता है तो कौन होता है? सोना। ये क्या होता है? सबसे अधिक तन्य होता है, इसका प्रतीक चिन्ह ए यू होता है और परमाणु संख्या सेवेंटी नाइन होती है। नेक्स्ट है फोर्टी फाइव, विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, ये कौन होता है? चांदी। प्रतीक चिन्ह क्या होता है इसका? ए जी। फोर्टी सेवन इसका परमाणु संख्या होती है। नेक्स्ट है फोर्टी सिक्स, पेट्रोलियम कहाँ पाया जाता है या किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है अवसादी चट्टानों में, पेट्रोलियम अवसादी चट्टानों में। नेक्स्ट है फोर्टी सेवन, हड्डियों तथा सीमेंट में कौन सा तत्व समान रूप में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है कैल्शियम, यानी हड्डियों और सीमेंट में ये एक ही रूप में पाया जाता है, कौन? कैल्शियम। नेक्स्ट है फोर्टी एट, मानव शरीर में रक्त को साफ करने का कार्य कौन करता है? तो ये करती है हमारी किडनी यानी वृक्क।
नेक्स्ट है 49, भोजन का पाचन मुख्यतः किस अंग के द्वारा होता है? ये होता है छोटी आंत के द्वारा। भोजन का पाचन मुख्यतः किसके द्वारा होता है? छोटी आंत। नेक्स्ट है 50, और यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि जो भोजन का पाचन है वो कहाँ से शुरू हो जाती है? पाचन क्रिया हमारे मुख से ही शुरू हो जाती है। यातायात बत्ती में लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो यहाँ आपको ध्यान रखना है क्योंकि लाल रंग की जो है ना तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है और इसका प्रकीर्णन क्या होता है? सबसे कम होता है। यानी कि होता क्या है, ये तरंग दैर्ध्य इसकी सबसे ज़्यादा यानी दूर तक जाता है और प्रकीर्णन कम होने के कारण ये फैल नहीं पाता है, इसलिए दूर से ये दिख जाता है। तो इसलिए जो यातायात बत्ती होती है इनमें क्या है, लाल रंग का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हमने 50 क्विज कंप्लीट किए, वो भी one liner. I hope video पसंद आई हो। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।